भारत में अनेकों मंदिर हैं, वहीं आज हम आपको एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रहे हैं जहां पर सूर्य की गति के साथ इस शिव मंदिर के गुंबद पर लगा त्रिशूल बदलता है। जी हां, हम बात कर रहे हैं रायबरेली जनपद के लालगंज तहसील के अंतर्गत बालेहमो गांव में स्थित भालेश्वर महादेव मंदिर की, जो कि लगभग 500 वर्ष पुराना है। यहाँ के लोगों का मानना है कि इस मंदिर के गुंबद पर लगा त्रिशूल सूर्य की गति के सापेक्ष परिवर्तित होता रहता है। यहाँ पर भक्तों की अटूट आस्था है। इस मंदिर परिसर में एक सरोवर भी स्थित है, जिसके बारे में लोगों की मान्यता है कि इस मंदिर में भारत के सभी तीर्थों, नदियों का जल लाकर डाला गया था, जिससे भगवान शिव का जलाभिषेक किया जाता है। यहाँ आने वाले सभी भक्त इसी सरोवर से जल लेकर भगवान का जल अभिषेक करते हैं। इस मंदिर का शिवलिंग स्वयंभू है, यानी यह अपने आप उत्पन्न हुआ है, इसे स्थापित नहीं किया गया। लोग बताते हैं कि यहाँ पर पहले विशालकाय जंगल हुआ करता था, जहाँ पास के गांव के ही गाय चरने आया करती थी। जो गाय यहाँ चरने आती थी, उन्हीं में से एक गाय ने दूध देना बंद कर दिया, तो गाय स्वामी को चिंता हुई कि आखिर गाय का दूध कौन चोरी करता है। तभी उन्होंने देखा कि धारा बह रही है। यह देख गाय का स्वामी अचंभित रह गया और वापस आने पर अपने घर वालों को बताया, तो उन्होंने वहां जाकर देखा तो वहां पर एक शिवलिंग दिखाई दिया। तभी से लोग वहां पर पूजा पाठ करने लगे। इस मंदिर परिसर में एक दुर्गा मंदिर भी है, जिसके बारे में लोगों में मान्यता है कि यहाँ पर नवरात्रि के दिनों में दर्शन करने मात्र से सभी मन्नतें पूरी होती हैं, इसलिए यहाँ पर नवरात्रि के दिनों में भारी भीड़ होती है। भालेश्वर महादेव मंदिर के मुख्य पुरोहित झिलमिल महाराज बताते हैं कि यह मंदिर लगभग 500 वर्ष पुराना है। यहाँ पर विराजमान शिवलिंग स्वयंभू है। साथ ही इसके परिसर में एक सरोवर भी उपस्थित है, जिसके ऊपर में पूर्वज बताते हैं कि इस सरोवर में भारतवर्ष के सभी प्रमुख तीर्थ स्थलों, नदियों का जल आकर डाला गया था। उसके बाद से ही भगवान शिव का जलाभिषेक शुरू हुआ। तब से लेकर आज तक यहाँ पर आने वाले सभी भक्त इसी सरोवर से जल लेकर भगवान शिव का जल अभिषेक करते हैं। यहाँ पर हर सोमवार भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिलती है। इस मंदिर के बारे में आपके क्या विचार है? क्या आपने कभी इस मंदिर के बारे में पहले सुना था? अगर सुना था तो हमें इस मंदिर के बारे में और अधिक अगर आपके पास कोई जानकारी है तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और अगर इस मंदिर में आप कभी गए हैं तो अपना एक्सपीरियंस भी हमसे शेयर कर सकते हैं।